इस समय Govinda बहुत ही बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं। जी हाँ, हज़ार करोड़ का फ्रॉड में उनका नाम आ चुका है। बताया जा रहा है कि pan India online Ponzi scam में हज़ार करोड़ के घोटाले में Govinda का हाथ है। बोला जा रहा है कि उड़ीसा इकोनॉमी ऑफेंसेस विंग उनसे पूछताछ भी कर सकती है, जिसमें पता चलेगा कि Govinda एक्चुअल में फ्रॉड है या फिर उनका नाम ऐसे ही लिया गया है। जी हाँ, जो कि अपनी दुनिया एक्टिंग और एक्शन से निकालते थे, अब वो स्कैम में उनका नाम आ चुका है। उनके फैंस ये सुनकर काफ़ी घबराए हुए हैं। जब तक पूरी तरीके से Govinda से पूछताछ नहीं हो जाती तब तक पुलिस ने भी कहा है कि हम क्लियर नहीं बता सकते, क्योंकि पूछताछ में ही पता चलेगा कि एक्चुअल में उनका नाम डायरेक्टली उनसे जुड़ा हुआ है या फिर वो इनडायरेक्टली कनेक्टेड है। क्योंकि हज़ार करोड़ का मामला है, ये कोई छोटी मोटी रकम नहीं है। इतने बड़े रकम में अगर Govinda जैसे एक्टरों का नाम आए तो लोगों में परेशानी तो होएगी होएगी, क्योंकि ये ऑनलाइन पॉन्जी गेम का मामला है। हज़ार करोड़ चुकाने में Govinda की पूरी ज़िंदगी निकल जाएगी। सिर्फ उनका ही नहीं बल्कि उनके परिवार में सभी के ऊपर ये मुसीबत छाई हुई है। इक्कीस हज़ार लोगों की बात है। पुलिस भी इस केस को लेकर काफ़ी सीरियस है, क्योंकि Govinda एक ऐसा नाम है जो लोग सभी जानते हैं, इसीलिए इस पर जो भी न्यूज़ भी आ रही है उसको लेकर चर्चा लगातार चल रही है। पुलिस ने अभी तक पूछताछ शुरू कर दी है, पर जब तक क्लियरेंस नहीं आ जाते तब तक साफ-साफ कोई कुछ भी नहीं बता सकता। किसने सोचा था कि Govinda का नाम इस तरीके से स्कैम में आएगा। हंसते हंसाते एक्टर जो लोगों को हंसाना पसंद करते थे, अचानक से अगर उनका नाम स्कैम में लोगों को फ्रॉड करते हुए नजर आए तो ये बड़ी ही चिंता की बात है। Govinda ने भले ही अभी तक इस पर कोई भी वीडियो या फिर कोई मैसेज नहीं दिया है कि वो कनेक्टेड है या नहीं, पर जब तक पुलिस नहीं पूछ लेती और जब तक साफ-साफ पता नहीं चल जाता, पुलिस भी उनको आउट ऑफ इंडिया नहीं जाने देगी। आप मुझे बता सकते हैं कि Govinda के बारे में आपके क्या विचार है, कमेंट में लिख के बताइए। Thank you.